इस तेल को बनाने के लिए हमने कुछ आउले को अच्छी तरह से दो लिये है दो ले हुए अमले को मैंने कद्दुकस कर लिया है आप चाहे तो मिक्षर ग्राइंडर में उसे ग्राइंड भी कर ले सकते हैं इसे बनाने के लिए मैंने एक लोहे की कड्दाई ले लिये आपके पास जो भी बर्तन आपके उपयोगी हो आप उसे इस्तेवाल कर सकते हैं मैंने यहां पताँजली का coconut oil यूज किया है आप चाहे तो दूसरें ब्रेन भी यूज कर सकते हैं मैंने coconut oil और कद्दुकस किये हुए आउले को एक साथ कड़ाई में डाल लिया है इसे अभी हम गेस में धीमी आच में पकाएंगे आउले को कम से कम 5-7 मिनी तक धीमी आच में पकाएंगे इसे धक्कर नहीं पकाना है, खुला पकाना है धक्के पकाने से इसमें रहने वाली पानी नहीं सूख पाएंगे और जो ओयल आप बनाओगे वो जल्दी ही खड़ाब हो जाएंगे आउलो को ब्राउन होने तक धीरे धीरे धीमी आज में पकाते रहें बस अब ये रेडी है अब इसे हम एक साफ कोटन के कपड़े लेके उसमें डाल लेंगे और इस तरह से ओयल को निचोड़के निकाल लेंगे बस ये आउला के तेल अब रेडी है ये ओयल बालो के लिए बेस्ट ओयल है इसमें किसी तरह के केमिकल का भी यूज नहीं किया गया है और ये घर में बनाओवा ओयल है अब इस सोईल को आप एक एरटेट कंटेनर में स्टोर कर ले आप जितने दिन चाहे इसे यूज कर सकते हूं ये खराब नहीं होंगे